अस्सलाम वालेकुम। आज हम हरा मसाले वाला छोले बनाएंगे। छोले भी बोलते हैं और चना भी बोलते हैं, काबुली। चलो देखते हैं इसको किस तरह बनाया जाता है। चलो आइए मेरे किचन में। कितना मस्त और कितना स्वादिष्ट दिख रहा है ना। ये मैंने पाव किलो चना भिगो के रखा था रात भर और इसको अभी मैं हल्दी नमक डाल के इसको तीन से चार सीटी बॉईल कर लूँगी। अच्छा नरम हुए तलका। देख रहे हो ना, इसके अंदर इतना ही पानी डालना जितना मैंने पानी डाली हूँ। अब इसका मैं कुकर का ढक्कन बंद कर रही हूँ। अब इस तीन से चार सीटी हो गई मेरी। और अभी इसके अंदर मैंने कांदा चॉप करके रखी हूँ बारीक। ये कांदा है, देखो कितना बारीक चॉप करके रखी हूँ। और पाव चम्मच हल्दी पाउडर है, नमक अपने स्वाद के हिसाब से, और लहसुन दस से पंद्रह कली और आठ से दस हरी मिर्ची और एक टुकड़ा गिल्ला खोपरा और कोतमीर और पुदीना और थोड़ी सी इमली जो मैं पहले से थोड़ी सी भिगो के रखी हूँ। और ये सूखे मसाले में सौंफ, ज़ीरा और राई, उड़द की दाल और अजवाइन और कड़ी पत्ते की दो डंडी और हींग। ये सारे मसाले, गिल्ले मसाले जो है हम इसको मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड कर लेंगे। कोतमीर मैं आधा ही डालूँगी, आधा ही कोतमीर मैं डालूँगी, आधा मैं बचा के रखूँगी कोतमीर पुदीना। चलो अब इसे हम पीस लेते हैं। देखो कितना अच्छे से मैंने पीस ली हूँ और चना भी मेरा बॉईल हो चुका है। देखो कितना सॉफ्ट और कितना नरम हो गया है। अभी मैं कढ़ाई रख रही हूँ, इसके अंदर मैं चार चम्मच ऑयल डालूँगी। ऑयल गरम हो चुका है मेरा। इसके अंदर मैं ये सूखे मसाले जो राई, ज़ीरा, अजवाइन, उड़द की दाल वो सब रखी हूँ ना, ये सब इसके अंदर मैं डाल दूँगी। इसको अच्छा तड़कने के लिए दूँगी। देखो अच्छे से तड़क रहा है ना। इसको अच्छा लाल हो जाने के बाद फिर इसके अंदर हम कड़ी पत्ता और हींग ये डाल देंगे। और फिर उसके बाद में वो लाल होने के बाद फिर हम आधा प्याज डाल देंगे।
प्याज हमारा अच्छे से भुने तलक का थोड़ा हमारा सॉफ्ट होना चाहिए प्याज, एकदम एकदम लाल नहीं करना है हमारे को। थोड़ा सा देखो कलर चेंज हो गया ना इसका, उस तरह से हमको अच्छी तरह से भुनना है। फिर जब ग्राइंड करके जो मसाला हमने मिक्सी में रखा था वो मसाला भी इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से हम भुनेंगे, इसका कच्चापन पूरा जाना चाहिए, हम भुनेंगे। फिर थोड़ा सा हल्दी पाउडर है इसके अंदर ऐड कर देंगे हम। इसको भी हल्दी डाल के मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। देखो जिस तरह मैं मसाला भून रही हूँ उसी तरह मिक्स करना। और उसके बाद ये जो बॉयल हुआ चना है हमारा, वो चना पूरा इसके अंदर डाल देना। डाल के अच्छे से इसको मिक्स करना ताकि मसाला हमारा चोले के अंदर पूरा पकड़ ले। और जो मिक्सी जार में मैंने मसाला जो पीसी थी उसमें से थोड़ा सा पानी मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ ताकि हमारे चोले के अंदर इसको अच्छे से मसाला पूरा पकड़ना चाहिए। देखिए थोड़ा सा पानी डालना दोस्तों, ज़्यादा पानी नहीं डालना। और इसको ढक्कन डाल के थोड़े टाइम के लिए रख देना। एक पाँच मिनट हो गया तो ढक्कन खोल के देख लीजिए। देखो हमारा जो इमली का जो पल्प है मैंने उससे पानी निकाल के इसके अंदर मिक्स कर दिए। अगर हमारे को ज़रूरत है और ज़्यादा खट्टे की तो हमको खाने के टाइम भी इसके अंदर और हम डाल के खा सकते हैं। अभी मैं फ़िलहाल इतना ही डाली हूँ, आपके टेस्ट के हिसाब से आप डाल दीजिए। अब मैं ढक्कन डाल के थोड़ा टाइम और इसको रख दूँगी। देखो हमारा ग्रीन चना मसाला रेडी हो गया। दिख रहा है ना कितना मस्त और स्वादिष्ट, एकदम मसाले वाला। इसमें चपाती में भी खाओ, रमज़ान में अफ्तारी में भी खाओ, सबके लिए ये तैयार है खाने के लिए। और देखो अब ये चॉप करा हुआ कांदा जो है इसके ऊपर से मैं थोड़ा सा डाल दूँगी, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है खाने के टाइम पे। कच्चा कांदा जब मुंह में आता है तो कोतमीर, थोड़ा सा कोतमीर पुदीना है वो भी इसके अंदर मैं ऐड कर दूँगी। देखिए हो गया ना हमारा चना मसाला रेडी। आप भी खाइए, अपनों को भी खिलाइए और दोस्तों में भी शेयर कीजिए, अपनों में भी शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करिए। मिलती हूँ एक अच्छी सी नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।